नमस्कार, मैं हूँ अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं The Khabardar News. अपने किलों से जुड़े हुई सीरीज के अंतर्गत आज हम राजस्थान के जोधपुर शहर में स्थित मेहरानगढ़ के किले की बात कर रहे हैं। बात करें मेहरानगढ़ दुर्ग के, तो भारत के राजस्थान राज्य के जोधपुर शहर में स्थित है ये किला और पंद्रहवीं शताब्दी का यह विशालकाय किला पथरीली चट्टान पहाड़ी पर मैदान से 125 मीटर ऊंचाई पर स्थित है। आठ द्वारों और अनगिनत बुर्जों से युक्त 10 किलोमीटर लंबी ऊंची दीवारों से ये घिरा किला बाहर के अदृश्य घुमावदार सड़कों से जुड़े इस किले में चार द्वार हैं। किले के अंदर कई भव्य महल, अद्भुत नक्काशीदार किवाड़, जालीदार खिड़कियां और प्रेरित करने वाले नाम हैं। उनमें से उल्लेखनीय नाम हैं मोती महल, फूल महल, शीश महल, सिलह खाना, दौलत खाना और न जाने ऐसी ही कितनी इमारतों से बना हुआ ये किला है। इन महलों में भारतीय राज देशों के साजो सामान का विस्मयकारी, अद्भुत, आश्चर्यचकित कर देने वाला संग्रह समाहित है। इसके अलावा पालकियाँ, हाथियों के हौदे, विभिन्न शैलियों के लघुचित्रों, संगीत वाद्य यंत्रों, पोशाकों व फर्नीचरों का भी आश्चर्यजनक संग्रह इस जगह पर आपको देखने को मिल सकता है। ये किला भारत के प्राचीनतम किलों में से एक है और भारत के समृद्धशाली अतीत का स्मरण कराता है। राव जोधा जोधपुर के राजा रणमल की चौबीस संतानों में से एक थी। वे जोधपुर के पंद्रहवें शासक बने। शासन की बागडोर संभालने के एक साल बाद राव जोधा को लगने लगा कि मंडोर का किला असुरक्षित है। उन्होंने अपने तात्कालीन किले से 9 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी पर नया किला बनाने का निर्णय लिया। इस पहाड़ी को भोर चिड़िया टूंग के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी पक्षी रहा करते थे। राव जोधा ने 12 मई चौदह सौ उनसठ ईस्वी को इस पहाड़ी पर किले की नींव डाली, जैसा कि आकृति में आज भी देखने को मिलता है, जैसा कि इस किले में आज भी दिखाई पड़ता है। महाराज जसवंत सिंह ने इसे पूरा किया और मूल रूप से किले में सात द्वार और आठवां गुप्त द्वार बनाया गया। प्रथम द्वार पर हाथियों से हमले के बचाव के लिए नुकीले कीले लगी हैं। अन्य द्वारों में शामिल जयपोल द्वार का निर्माण 1460 में महाराज मान सिंह ने अपने जयपुर और बीकानेर पर विजय प्राप्ति के बाद करवाया। फत्तेहपोल अथवा विजय द्वार का निर्माण महाराज अजीत सिंह ने मुगलों पर अपनी विजय की स्मृति में करवाया था। राव जोधा को चामुंडा माता से अथाह श्रद्धा थी और इसी श्रद्धा के कारण राव जोधा ने 1460 में मेहरानगढ़ किले के समीप चामुंडा माता का मंदिर बनवाया और मूर्ति की स्थापना दी। आपको बता दें कि चामुंडा जोधपुर के शासकों की कुलदेवी होती हैं और मंदिर के द्वार आम जनता के लिए भी खोले गए थे। चामुंडा माँ मात्र शासकों के ही नहीं बल्कि अधिसंख्य जोधपुर निवासियों की कुलदेवी थी और आज भी लाखों करोड़ों की संख्या में लोग इन देवी को पूजते हैं और नवरात्रि के दिनों में यहाँ पर विशेष पूजा अर्चना का आयोजन किया जाता है। मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव में ज्योतिषी गणपत राय के ज्योतिषीय परामर्श पर ज्येष्ठ शुक्ल एकादशी 12 मई चौदह सौ उनसठ शनिवार को राजा राम मेघवाल को जीवित ही गाड़ दिया गया और राजा राम के शहर से किए हुए त्याग एवं स्वामी भक्ति के एवज में राव जोधा सिंह राठौड़ ने उनके वंशजों को मेहरानगढ़ दुर्ग के पास सूर सागर में कुछ भूमि भी दी थी, जो आज भी राजबाग के नाम से प्रसिद्ध है। होली के त्योहार पर मेघवालों की गेर को किले में बाजे गाजे के साथ जाने का अधिकार है, जो किसी अन्य जाति को अधिकार प्राप्त नहीं है। राजा राम का जन्म कड़ेला गोत्र के केसर देवी की कोख से हुआ, जिनके पिता का नाम मेहसणी हुआ करता था। कुछ ऐसा है इस मेहरानगढ़ के अद्भुत किले का अद्भुत इतिहास। राजस्थान किलों की धरती है। राजस्थान शौर्य, वीरता और राजपूतों के इतिहास की पावन पुनीत धरती है। राजस्थान की धरती से ही जुड़े हुए किसी अन्य किले की बात करेंगे अपने किलों से जुड़ी हुई अद्भुत श्रृंखला के अगले अंक में। देखते रहिए the Khabardar news. नमस्कार, धन्यवाद।
खबरदार हिंदी न्यूज़ चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।